मैं खनिया थाना से शिवकांत सोनी fast samachar से, और हम अभी सपा के कार्यालय पर बैठे हुए हैं। सपा प्रत्याशी भी हमारे साथ में हैं जो कि राजीव यादव हैं और सपा से पिछोर विधानसभा का चुनाव लड़ रहे हैं। आज हम उनसे कुछ खास चर्चा करेंगे कि वो चुनाव किन मुद्दों पर चुनाव लड़ रहे हैं और उनकी आगे की क्या विचारधारा है। बात करते हैं राजीव यादव से। यादव जी नमस्कार, fast samachar में आपका स्वागत है।
जी जी नमस्कार और बहुत बहुत आपका धन्यवाद।
राजीव जी, आप जो चुनाव सपा से लड़ रहे हैं, किन मुद्दों पर आप चुनाव लड़ रहे हैं?
सबसे पहले तो मैं पिछोर विधानसभा के मेरे सभी परिवार वालों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहूँगा। मुद्दे स्पष्ट हैं, कोई भी जनहित का मुद्दा आज लेके नहीं आ रही है कोई भी पार्टी जो मुख्य दल यहाँ के हैं। भाजपा को देखा जाए तो कहीं हिंदू मुस्लिम की राजनीति करने पे वोट मांगती है, कहीं राम मंदिर पे इसने कई चुनाव जीते हैं, तीसरी बार लोकसभा की तैयारी राम मंदिर पे कर रही है। हमने यहाँ मुख्यमंत्री को भी देखा जिला बनाने के लिए सौदा करके गए। 20 साल के मुख्यमंत्री जो हैं और वर्तमान मुख्यमंत्री अगर पिछोर में आके सौदा करें कि हम जिला बनाएंगे, हमें एक बार और मौका दो, तो क्या ये पूर्व मुख्यमंत्री रहते हुए जिला बना पाएंगे? वर्तमान मुख्यमंत्री सौदा करे तो ये सब जो है राजनीति के लाभ लेने के लिए जनता को मूर्ख समझ रही हैं ये पार्टियां। इसलिए पिछोर विधानसभा के सभी परिवार वाले समझदार हैं, हमारे युवा साथी और सब लोग जानते हैं कि ये भाजपा कांग्रेस के रहते हुए कुछ नहीं हो सकता विकास, तो वो तीसरी पार्टी समाजवादी पार्टी को चुन रहे हैं। यहाँ बहुत बड़ी लीड से समाजवादी पार्टी जीत रही है और इसलिए भी जीत रही है कि बगल में आपने देखा है कि आप सबने देखा है पिछोर विधानसभा से यूपी बॉर्डर लगा हुआ है। यूपी का जो शासन रहा है, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जब सीएम थे आज से सात साल पहले, तो उन्होंने इतना काम किया था कि आज भी बाबा जी जो है उन्हीं के काम किए हुए कामों की शिलान्यास कर की करने में लगे हुए हैं। कोई नया काम वो नहीं कर पा रहे हैं। देखा जा रहा है तो वो सिर्फ कभी कभार कैमरे में रहने के लिए कोई से शहर का नाम बदल देते हैं या कभी कोई हत्याकांड करवा देते हैं, पुलिस को अधिकारियों को गुंडा बना के रखा है। तो इस तरह की जो तानाशाही अफसरशाही भाजपा शासनकाल में चलती है उसको भी ख़त्म होना चाहिए और विकास पे बात होना चाहिए। जात पात की राजनीति बंद होना चाहिए। जात पात की राजनीति आजकल जो ज़्यादा चल रही है, हम विकास की राजनीति यहाँ करने आए हुए हैं और हमें पूरा समर्थन मिल रहा है, सबका आशीर्वाद मिल रहा है, सहयोग मिल रहा है।
आप गांव-गांव जा रहे हैं, गांव-गांव जाकर आप भ्रमण कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं। आपको गांव जो जिन गांव में आप जा रहे हो वहां से आपके लिए क्या कैसा समर्थन मिल रहा है?
बहुत शानदार समर्थन मिल रहा है।
बहुत ही बड़ी लीड करके हम आ रहे हैं, घाटी ऊपर से भी बहुत बड़ी लीड कर रहे हैं। ये हम पिछोर एरिया से, बामोर एरिया से, हर जगह से हम हम लीड कर रहे हैं। बहुत बड़ी जीत होने वाली है समाजवादी पार्टी की, ऐतिहासिक जीत होगी यहाँ पे।
पिछोर विधानसभा में 16 प्रत्याशी इस समय मैदान में हैं, जिसमें से कुछ प्रत्याशियों का कहना ये है और कुछ पार्टियों के लोगों का कहना ये है कि आप बाहर से हैं।
देखिए, बाहर से तो मैंने सुना है कि भाजपा वाले हैं जो ग्वालियर से आके यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं और उनका प्रचार करने वाले कोई यूपी से हैं, जो दोनों जिला बदल हैं और पता नहीं बॉर्डर बदल भी हो सकते हैं यूपी वाले तो। तो इस तरह के इनका आप देखिए, आप तो खुद पत्रकार हो, इन पर कितने मुकदमे दोनों पर लगे हुए हैं। कोई लोकल का उनको वोट मांगने भी नहीं जा रहा है, फॉर्मेलिटी के लिए पार्टी के नाते जा सकता है, लेकिन जो भाजपा वाले हैं वो बाहर के हैं, वोट मांगने वाले और लड़ने वाले। मैं खनियाधाना तहसील के सेमरी गांव का हूँ। मेरा और आपको पता होगा आरओ कार्यालय से एड्रेस भी आता है। तो सेमरी जो दशहरिया पंचायत पिपरौद आलम पंचायत के उप गांव है सेमरी, यहाँ कई सारी सेमरियाँ होने के कारण मेरा सेमरी गांव जो है वो ईसागढ़, सेमरी ईसागढ़ के नाम से जाना जाता है, बट सेमरी तहसील खनियाधाना जिला shivpuri.
कुछ लोगों का कहना है कि आपकी अभी एक सभा हुई थी, सांसद महोदय हैं डिम्पल यादव जी, उनको आपने बुलाया था और उन लोगों का ये कहना है कि सभा में आपने भीड़ इकट्ठी नहीं कर पाई।
देखिए, ये सब साजिशें के चलते नहीं हो पाई भीड़। भाजपा ने हमारे जो सबसे पहली चीज़ तो मैं बता दूं, हमें दस घंटे का टाइम मिला था। राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने मुझे ग्यारह तारीख दी थी कि ग्यारह तारीख को भाभी जी का कार्यक्रम की तैयारी करो। फिर मुझे आठ तारीख को शाम को फ़ोन आया कि ग्यारह तारीख को दीपावली के चलते भाभी नहीं रह पाएंगी, उनको घर रहना पड़ेगा। तो मैंने कहा ठीक है, कल आ जाएं, लेकिन मैं भीड़ उतनी नहीं हो पाएगी जितनी ग्यारह तारीख को, क्योंकि हम इतना प्रचार प्रसार भी नहीं कर पाएंगे और अब टेंट पंडाल सारी व्यवस्थाएं प्रत्याशियों को करना होता है। तो भाभी ने बोला कि हाँ हाँ ठीक है, सभा तो हो जाएगी और उसके बाद में भीड़ की अगर आप चाहते हो तो हम आभार, अच्छा रिजल्ट आपका आएगा, उसके बाद आभार प्रकट करने भैया और भाभी दोनों आएंगे। तो वो बहुत खुश हैं। वो भीड़ का ये ये चीज़ तो उसके जिम्मेदार हम हैं और हमारी पार्टी खुश के नेता खुश हैं कि दस
यानी कि आपको आ, आपका कहना ये है कि हमें पूरा जितना समय मिलना चाहिए वो समय नहीं मिल पाया।
नहीं, वो वो तैयार के चक्कर में दो आदेश हुए थे पार्टी कार्यालय से। एक ग्यारह तारीख का आदेश हुआ था, भाभी की तरफ से नौ तारीख का हुआ था। राष्ट्रीय अध्यक्ष ने हमें मौखिक आदेश दिया था ग्यारह तारीख का, लेकिन दस घंटे पहले नौ तारीख का आदेश भाभी ने दिया। तो हमने भाभी से पहले ही बोल दिया था कि भाभी टाइम कम है, हो सकता है हम गाँव में जाकर प्रचार नहीं कर पाएंगे या मतलब तो आपका पता भी नहीं चल पाएगा हर गाँव में। तो वो बहुत खुश हैं, खुश होके गई हैं। आपने देखा होगा, आप थे भी वहाँ पे, बहुत खुश थी वो, उनने क्योंकि उनको तो वो बहुत बड़े नेता हैं, उनने लाखों लोगों की भीड़ सभाएं भी की हैं और हज़ारों लोगों की भी की हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो उनको कोई दुख नहीं है।
समय कम था, वो बाद में फिर आएंगी। हो सकता है दीपावली बाद ही भैया का भी कार्यक्रम लग जाए तो हम लाखों की संख्या में भी पब्लिक इकट्ठी कर लेंगे, लेकिन वो दो आदेश होने के चक्कर में ये हुआ है।
आज बारह तारीख है, आज से पाँच दिन चुनाव के रह गए हैं, तो अभी तक आपकी एक सभा हुई है, अन्य पार्टियों की दो दो तीन तीन सभाएं हो चुकी हैं। क्या आपकी आगे आने वाले दिनों में कोई और सभा हो खनिया थाना या पिछोर में होने वाली है?
विचार कर रहा हूँ, मैंने लिख के भी दिया है। एक एक स्वामी प्रसाद जी मौर्य हैं, उनको ये सभा और कराने का मेरा विचार है। अभी दो दिन के बाद मैं उनकी सभा कराने वाला हूँ।
देखिए, आपने देखा हमारे साथ में थे सपा प्रत्याशी राजीव यादव, जिनसे हमने चर्चा की, जिन्होंने बहुत ही अच्छी सरल स्वभाव के जो धनी हैं, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से हमसे बात की और उन्होंने बताया है कि हमें बहुत अच्छा जनाधार मिल रहा है और हम जीत कर आ रहे हैं। फिलहाल खनिया थाना से शिवकांत सोनी, fast samachar के लिए।